बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें ये हमारे पास Thomas Calculus Exercise 10.1 का Question NO. 57 है कि find centre foci vertex asymptotes and radius as appropriate of the conic section in exercise 57 to 68। देखें एक्सरसाइज में Question 57 टू 68 में जितने भी Question हैं वहाँ पर अगर मुनासिब होगा तो रेडियस फाइंड करेंगे, असेम्पोटेट्स फाइंड करेंगे, वर्टेक्स फोकस के दो पॉइंट्स और सेंटर। ठीक हो गया। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि ये सेंटर क्या होता है, इक्वेशन ऑफ सर्कल क्या होती है कि जिसके थ्रू हम रेडियस की वैल्यू को फाइंड करेंगे। ठीक हो गया। तो वर्टेक्स, फोकस, असेम्पोटेट्स और फोकस के दो पॉइंट्स कैसे फाइंड करते हैं ये हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था वीडियो में। तो सबसे पहले हम इक्वेशन ऑफ सर्कल को डिस्कस करते हैं जो कि इन एक्सरसाइज में Question 57 और 58 में यूज़ होने वाला है। देखिए ये हमारे पास एक इक्वेशन ऑफ सर्कल गिवन है कि equation of circle with centre C into H के यहाँ पर दो कोई कांस्टेंट वैल्यू हो सकती हैं एंड रेडियस आर। ठीक हो गया। इस तरह की एक अगर इक्वेशन हो तो उसे हम इक्वेशन ऑफ सर्कल लिखते हैं और उस इक्वेशन ऑफ सर्कल से हम सेंटर और रेडियस फाइंड करते हैं। कैसे, एक्स में एच का होल स्क्वायर हो, यहाँ पर माइनस का साइन हो, प्लस का साइन हो दरमियान में, फिर वाई, फिर दरमियान में माइनस का साइन, साइन हो और फिर होल का स्क्वायर हो, यानी कि एच और के ये कोई दो कांस्टेंट वैल्यू हों, वाई और एक्स कोई वेरिएबल होंगे और आर का स्क्वायर। ठीक हो गया। इसमें आर जो होगा वो हमारे पास रेडियस होगा, सी इंटू एच के हमारे पास क्या होगा, सेंटर होगा। इस तरह की इक्वेशन को इक्वेशन ऑफ सर्कल कहते हैं। आगे एक्सरसाइज में Question 57 और 58 में यूज़ होगी, तो मैंने आपको सोचा बता दूं। एक्सरसाइज में Question 57 टू 68 में जितने भी Question हैं वहाँ पर अगर इक्वेशन ऑफ सर्कल बनती होगी तो उसके सेंटर और रेडियस फाइंड करेंगे, सिंपल। वहाँ पर अगर हमारे पास ellipse की इक्वेशन बनती होगी तो हमें पता है ellipse की इक्वेशन फोकस के दो पॉइंट्स फाइंड करते हैं, वर्टेक्स फाइंड करते हैं, ठीक हो गया, और सेंटर फाइंड करते हैं। अगर हमारे पास parabola की इक्वेशन बनती है तो वहाँ पर हमारे पास फोकस का एक पॉइंट बनता है, वो, वो निकालेंगे, वैल्यू निकालेंगे, वर्टेक्स निकालेंगे। लेकिन अगर हमारे पास हमारे पास इक्वेशन को सॉल्व करने से हमारे पास Hyperbola की एक इक्वेशन जनरेट होती है तो वहाँ पर हमारे पास वर्टेक्स, फोकस और सेंटर के साथ साथ असेम्पोटेट्स की वैल्यू को भी फाइंड करेंगे। ठीक हो गया। तो Step by Step इसे सॉल्व करते हैं। देखें तो देखें ये हमारे पास Question NO. 57 है कि x square plus four x plus y square is equal to twelve के। ठीक हो गया। तो हमने क्या कहा, हमने कहा कि इनको होल स्क्वायर बनाने के लिए मैं दोनों तरफ पॉजिटिव फोर को ऐड कर देता हूँ। तो x square plus four x plus four plus y square को वैसे लिख दिया, यहाँ पर भी फोर को मैंने ऐड कर दिया। अब यहाँ पर देखें ये एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर बन जाएगा और ये वाई स्क्वायर को वैसे लिखा और ये हमारे पास बनता है सिक्सटीन। ठीक हो गया। अब देखिए इसे मैं लिख सकता हूँ x minus into minus two का होल स्क्वायर, ये मैंने ऐसे क्यों लिखा बताता हूँ, प्लस वाई, अब इस वाई को मैंने लिख दिया वाई माइनस जीरो का होल स्क्वायर, कोई फ़र्क नहीं रहेगा। सिक्सटीन को मैंने लिख दिया फोर का होल स्क्वायर।
अब इस पॉजिटिव टू को मैंने माइनस इंटू माइनस टू इसीलिए लिखा क्योंकि आगे जो मेरे पास ये वाली जो इक्वेशन ऑफ सर्कल लिखी हुई है जो हमने पहले डिस्कस की है उसमें हमारे पास x माइनस एच है, y माइनस है, इसका मतलब यहाँ पर माइनस होना चाहिए, इस वजह से मैंने माइनस इंटू माइनस टू लिख दिया, ठीक हो गया। अब जैसे ही इक्वेशन वन और टू को कंपेयर करेंगे तो यहाँ से k की वैल्यू ये टू के इक्वल आएगी और यहाँ से k की h की वैल्यू माइनस टू के इक्वल आएगी और यहाँ से k की वैल्यू ज़ीरो के इक्वल आएगी। तो इट मीन एच की वैल्यू माइनस टू और यहाँ से k की वैल्यू ज़ीरो के इक्वल आएगी, रेडियस हमारे पास फोर के इक्वल आएगा, ठीक हो गया। इट मीन सेंटर हमारे पास बनता है एच के माइनस टू और ज़ीरो और रेडियस बनता है फोर। इस लिहाज से आप सर्कल को इजीली जनरेट कर सकते हैं, ठीक हो गया। तो देखें वैसे जनरेट करने का नहीं कहा गया, जस्ट वैल्यू निकाल रहे हैं, सेंटर और रेडियस निकाल रहे हैं, ठीक हो गया। अब देखें ज़रा बात को समझे, उसने कहा था क्वेश्चन में एज अप्रोप्रिएट, अगर मुनासिब हो तो रेडियस, एसिम्प्टोट्स, वर्टेक्स, फोकस के दो पॉइंट्स और सेंटर फाइंड करेंगे। यहाँ पर हमारे पास इक्वेशन ऑफ सर्कल बनी है तो सर्कल की इक्वेशन से जस्ट हम सेंटर और रेडियस ही फाइंड कर सकते हैं, ना कि फोकस फाइंड कर सकते हैं, ना ही वर्टेक्स, ना ही एसिम्प्टोट्स। अगर हमारे पास parabola बनता या ellipse बनता या Hyperbola बनता तो फिर हम सेंटर फाइंड करते, फोकस के दो पॉइंट्स निकालते हैं, वर्टेक्स निकालते हैं, एसिम्प्टोट्स निकालते हैं, एटसेट्रा। लेकिन ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ सर्कल निकली है, इसी वजह से इसके हमने सेंटर और रेडियस फाइंड किया है, ठीक हो गया। इसी तरह अब हम Question NO 58 को 58 है कि two x square plus two y square minus twenty eight x plus twelve y plus one one four is equal to zero के।
ये हमारे पास Question NO 58 स्टेप
अब देखिए मैंने क्या किया कि होल इक्वेशन को टू पर डिवाइड कर दिया ताकि मेरे पास किसी ना किसी तरीके से मैं स्क्वायर में इक्वेशन को कन्वर्ट करना चाहता हूँ इक्वेशन ऑफ सर्कल में। तो टू पर डिवाइड करेंगे तो ये देखें इस टू से ये टू कट जाएगा, इस टू से ये टू कट जाएगा, यहाँ पर फोर्टीन रह जाएगा, यहाँ पर सिक्स रह जाएगा, उसे जब सोल्व करेंगे तो फिफ्टी सेवन रह जाएगा, ये हमारे पास जीरो बन जाएगा, है ना। तो इस इक्वेशन को स्टेप बाय स्टेप सोल्व करें। फाइनली हमारे पास ये इक्वेशन बनती है कि x square plus y square minus fourteen x plus six y plus fifty seven is equal to zero के। अब देखिए इसे मैंने लिख दिया एक्स स्क्वायर और इस माइनस फोर्टीन एक्स को पहले लिख दिया लिख दिया, ठीक हो गया। अब यहाँ पर मैंने क्या किया कि फोर्टी नाइन और नाइन को इस इक्वेशन में लेफ्ट की तरफ ऐड भी किया है और राइट की तरफ भी मैंने इसको ऐड किया है, ठीक हो गया। और ये जो हमारे पास फिफ्टी सेवन था उस तरफ इसे मैंने लिख दिया तो वो माइनस का हो गया, ठीक हो गया। अब देखें इस plus y square plus six y को वैसे लिख, किसी न किसी तरीके से आपने इसका स्क्वायर बनाना है तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर्टीन एक्स, अब इस फोर्टी नाइन को मैं लिख दिया सेवन का whole square plus y square plus six y nine को मैं लिख दिया थ्री का होल स्क्वायर प्लस, इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो वन आंसर आएगा, ठीक हो गया। तो अब देखें ये बनेगा हमारे पास x माइनस सेवन का होल स्क्वायर, यहाँ से यहाँ तक x माइनस सेवन का होल स्क्वायर बनेगा और फिर यहाँ से यहाँ तक y प्लस थ्री का होल स्क्वायर बनेगा और इसे वन लिख दिया। अब ये हमारे पास क्या है, इक्वेशन ऑफ सर्कल है। इक्वेशन ऑफ सर्कल से मैंने आपको बताया है कि रेडियस की वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं और सेंटर निकाल सकते हैं। तो ये तो माइनस में है, इसे एज इट वैसे लिखा रहने दें, ये माइनस में नहीं है, इसे माइनस इंटू माइनस थ्री मैंने लिख दिया, ठीक हो गया। और वन को लिख दिया वन का स्क्वायर। इसे जब मैंने इक्वेशन नंबर टू में इक्वेशन ऑफ सर्कल जब कंपेयर करेंगे तो एच की वैल्यू सेवन आएगी, के की वैल्यू माइनस थ्री आएगी आर की वैल्यू वन आएगी। इस लिहाज से जो सेंटर की वैल्यू बनती है सेवन और माइनस थ्री निकलता है और रेडियस की वैल्यू वन निकलती है, ठीक हो गया।
Question NO 59 है। इसी तरह
इसे स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करते हैं। देखें हमारे पास इक्वेशन गिवन है कि x square plus two x plus four y minus three is equal to zero के। अब देखिए x square plus two x plus one को मैंने वैसे लिख दिया, ठीक हो गया।
और इस तरह भी वन लिख दिया, इस तरह भी मैंने वन लिख दिया। इस फोर वाई को मैं इस तरफ लिखा तो नेगेटिव फोर वाई, इस पॉजिटिव नेगेटिव थ्री को इस तरफ लिखेंगे तो पॉजिटिव थ्री, तो three minus four plus one यहाँ पर भी ऐड कर दिया, प्लस वन मैंने यहाँ पर भी ऐड कर दिया। ये बनेगा एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, इसे सिंपलीफाई करेंगे तो negative four y three plus one four बनेगा। एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, नेगेटिव फोर को कॉमन निकालेंगे तो वाई माइनस वन रह जाएगा। अब ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन है, ये अब हमारे पास इक्वेशन नंबर वन parabola की फॉर्म में है, ठीक हो गया। अब parabola की फॉर्म में है तो इसे parabola की स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, तो इस x प्लस वन को लेट कर लेते हैं कैपिटल X के, और इस y minus one को कैपिटल Y लेट कर लेते हैं, और इस इन दोनों को यहाँ पर पुट कर देंगे तो बनेगा x square minus four y के, ठीक हो गया। इसका कंपेयर करेंगे x square minus four p y के साथ। ये इक्वेशन कहाँ से आती है? अगर आपने वो पहले वाली वीडियो नहीं देखी जिसमें हमने parabola को डिस्कस किया था तो वो इस इक्वेशन को उसी वीडियो में पहले ही डिस्कस कर लिया था हमने, तो वो आप parabola की वीडियो में देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक हो गया। तो देखें x square minus four p y, इसका इसके साथ कंपेयर करेंगे तो p की वैल्यू निकलेगी वन, ठीक हो गया, और p की वैल्यू वन निकलेगी बोला है। तो parabola से हम फाइंड कर सकते हैं, फोकस का पॉइंट निकाल सकते हैं, वर्टेक्स निकाल सकते हैं, ठीक हो गया, और रेडियस नहीं निकाल सकते इसमें से। तो हमारे पास जो कहा गया क्वेश्चन की स्टेटमेंट में कि जो मुनासिब हो वही निकालें। अब इसी इससे हमारे पास parabola बनता है, parabola से जो पॉइंट्स हम निकालते हैं फोकस वर्टेक्स वो निकालते हैं, ठीक हो गया। कंपेयर करेंगे minus four y minus four p y के साथ तो पी की वैल्यू वन निकले। अब फोकस का पॉइंट्स हमारे पास फार्मूला होता है कि उस केस में जब हमारे पास x is equal to minus four p y हो, ठीक हो गया, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर, हाँ जी, तो x square minus four p y के अगर हम बात कर रहे हो तो उस वक्त जो फोकस के पॉइंट्स होता है f into zero minus p होता है, तो जीरो एक्स कैपिटल एक्स की जगह जीरो रखेंगे, कैपिटल वाई की जगह माइनस पी, तो एक्स को लेट कर रखा था एक्स प्लस वन के, वाई को लेट कर लिया था वाई माइनस वन, एक्स की वैल्यू माइनस वन निकलती है और वाई की वैल्यू जीरो निकलती है। इसी तरह से अब क्योंकि ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ parabola है, parabola की फॉर्म में हमारे पास इक्वेशन निकल आई थी, तो इसी वजह से उसके हम फोकस फाइंड कर रहे हैं, वर्टेक्स फाइंड कर रहे हैं और डायरेक्ट्रिक्स फाइंड करेंगे, ठीक हो गया। देखें वर्टेक्स के लिए देखें वी इंटू जीरो जीरो होता है vertex, x is equal to zero y zero, तो x is equal to zero y भी जीरो, एक्स को लेट कर रखा था एक्स प्लस वन के, वाई को लेट कर लिया था वाई माइनस वन, तो एक्स की वैल्यू माइनस वन और वाई की वैल्यू वन निकलेगी। इसी तरह जो डायरेक्ट्रिक्स होता है, क्योंकि हमने कंपेयर किया इसको इक्वेशन और parabola में कन्वर्ट करने के लिए कि जो हमारे पास फार्मूलाज यूज़ होंगे वो भी parabola के ही यूज़ होंगे, ठीक हो गया। तो y is equal to p, y को लेट कर लिया था वाई माइनस वन, पी की वैल्यू निकली थी वन, तो वाई की वैल्यू आएगी टू, ठीक हो गया। अब इसी तरह अब देखिए ये हमारे पास Question NO 59 था। 59 में समझने वाली बात ये है कि इसे यहाँ पर सॉल्व किया तो हमने देखा कि ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ सर्कल नहीं बन रही, बल्कि ये हमारे पास parabola की फॉर्म बन रही है। तो अगर parabola की फॉर्म बन रही है तो हमें पता है parabola की फॉर्म में हम फाइंड करते हैं वर्टेक्स फोकस के पॉइंट्स निकालते हैं, और हमारे पास इसके साथ जानते हैं कि parabola में हम वर्टेक्स फाइंड आउट करते हैं, ठीक हो गया, डायरेक्ट्रिक्स फाइंड करते हैं, और इसके साथ साथ फोकस का एक पॉइंट्स होता है वो निकालते हैं parabola की फॉर्म में, ठीक हो गया। इसी तरह आगे जो इक्वेशन बनेगी वो हमारे पास ellipse की बनेगी, Hyperbola की बनेगी। ellipse में हम क्या करते हैं, फोकस के दो पॉइंट्स फाइंड करते हैं, वर्टेक्स फाइंड करते हैं, सेंटर फाइंड करते हैं, और Hyperbola में एक और चीज़ एक्स्ट्रा होती है असेम्प्टोट्स, वो भी फाइंड करते हैं, ठीक हो गया। इसी तरह Question NO 60 को आप Step by Step सेम इसी मेथड से देखें, ये हमारे पास Question NO 60 है कि y square minus four y minus eight x minus twelve is equal to zero के, ठीक हो गया।
बिल्कुल सॉल्व
अब देखें इससे मैं लिख सकता हूँ y square minus four y को मैंने वैसे लिख दिया, ठीक हो गया। अब मैंने क्या किया कि प्लस फोर लेफ्ट की तरफ ऐड कर दिया, प्लस फोर राइट की तरफ भी ऐड कर दिया, इसे मैंने राइट की तरफ लिख दिया तो एट एक्स प्लस ट्वेल्व बनेगा, ठीक हो गया, यानी कि फोर को ऐड कर दिया दोनों तरफ। अब क्योंकि जब फोर को मैं फोर से कैंसिल आउट करूँगा तो ये इक्वेशन बनेगी अगेन मेरे पास। अब देखें इसे मैं लिख सकता हूँ y square minus four y, इस फोर को मैं लिख सकता हूँ प्लस टू का होल स्क्वायर, एट एक्स को वैसे लिख दिया, इसे सिंपलीफाई करेंगे तो सिक्सटीन बनेगा। अब ये हमारे पास है y माइनस टू का होल स्क्वायर, क्योंकि इसका जब स्क्वायर ओपन करूँगा तो ये इक्वेशन बनेगी। इसी तरह एट एक्स में से मैंने प्लस सिक्सटीन में से मैंने एट को कॉमन निकाल लिया तो eight into x plus two बन जाएगा। अब ये भी हमारे पास parabola है, कैसे? X माइनस टू को लेट कर, सॉरी वाई माइनस टू को लेट कर लेंगे capital Y, x plus two को लेट कर लेंगे कैपिटल एक्स, तो इन दो इक्वेशन को इसमें पुट करेंगे तो ये देखें y square is equal to eight x, ये हमारे पास parabola की इक्वेशन है। अगर parabola की इक्वेशन है तो इसके फोकस का एक पॉइंट्स फाइंड करेंगे, वर्टेक्स फाइंड करेंगे और डायरेक्ट्रिक्स फाइंड करेंगे, सिंपल बस, और कुछ फाइंड नहीं करना, इसका रेडियस नहीं होता, ठीक हो गया। तो इसी तरह देखें हमारे पास y square is equal to four p x, compare करेंगे तो पी की वैल्यू टू निकलेगी, इसका इसके साथ कंपेयर करने पर पी की वैल्यू टू निकली है। अब फोकस का पॉइंट होता है एफ इंटू पी जीरो, उस वक्त जब हमारे पास इस तरह की एक इक्वेशन हो y square is equal to eight x हो या y square is equal to four p x हो, तो उसका जो फोकस का पॉइंट होता है पी इंटू पी जीरो होता है, एफ इंटू पी जीरो होता है। ये कैपिटल एक्स भी, कैपिटल एक्स हमारे पास पी के इक्वल है, कैपिटल वाई जीरो के इक्वल है, capital X is equal to P, capital Y is equal to zero. X को लेट कर रखा था एक्स प्लस टू के, पी के वैल्यू टू निकाल लिया वो पुट करें, कैपिटल वाई को लेट कर रखा था आपने वाई माइनस टू, तो हमारे पास ये फोकस के दो पॉइंट्स निकलते हैं, एक सॉरी फोकस का एक ही पॉइंट निकलता है जीरो और टू, ठीक हो गया। जो वर्टेक्स का पॉइंट्स है वो भी देखें बी इंटू जीरो जीरो होता है, ये capital X is equal to zero, capital Y भी जीरो होता है के इक्वल होता है। तो अब एक्स को लेट कर रखा था x plus two, capital Y को लेट कर लेते हैं वाई माइनस टू, तो एक्स की वैल्यू माइनस टू निकलती है, वाई की वैल्यू टू निकलती है, तो वर्टेक्स के पॉइंट्स ये बनता है माइनस टू और टू। तो डायरेक्ट्रिक्स देखें x is equal to minus p. अब देखें हमने इक्वेशन में हमारे पास जो वेरिएबल थे वो स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई में थे, अब हमने उन स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई वेरिएबल को कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई में कन्वर्ट कर रखा था, इसी वजह से अब ये जो कैपिटल एक्स है इसे हमें बैक सब्स्टिट्यूट रखनी है, तो एक्स की जगह x minus x plus two रखेंगे, ठीक हुई, और इसको कैपिटल एक्स लिखेंगे ताकि इसके आगे मैं जब बैक सब्स्टिट्यूट रखूँ तो एक्स प्लस टू लिखूँ, ठीक हो गया। पी की वैल्यू माइनस टू निकाली है वो पुट करें तो एक्स की वैल्यू डायरेक्ट्रिक्स की वैल्यू आएगी माइनस।
देखें ये हमारे पास फोर, ठीक हो गया।
Question number 61 है कि x square plus five y square plus four x is equal to one. अब देखें मैंने क्या किया कि इस तरह फोर को ऐड कर दिया और इस तरह भी फोर को ऐड कर दिया, बाकी किसी को कुछ नहीं किया। देखें एक्स स्क्वायर वैसे लिखा हुआ है, प्लस फोर एक्स वैसे लिखा हुआ है, फाइव वाई स्क्वायर वैसे लिख दिया, यहाँ पर फोर ऐड कर दिया और यहाँ पर भी फोर ऐड कर दिया, प्लस वन को वैसे लिखा रहने दिया, ठीक हो गया। मैं कहता हूँ कि मेरे पास ये किसी न किसी तरीके से स्क्वायर बन जाए, ठीक हो गया। फिर स्क्वायर डिवाइड आगे डिसाइड करेगा कि ये इक्वेशन ऑफ सर्कल बन रही है या इक्वेशन ऑफ parabola बन रही है या इक्वेशन ऑफ ellipse या Hyperbola बन रही है, ठीक हो गया। तो देखें ये हमारे पास बनेगा एक्स स्क्वायर। अब इसे फोर एक्स को मैंने लिख दिया two into two x square, क्योंकि ए प्लस बी का whole square, a square plus b square plus two a b होता है, तो मैं कहता हूँ कि मेरे पास फार्मूला बन जाए किसी न किसी तरीके से। तो फोर इंटू टू का स्क्वायर लिख दिया, फाइव वाई को स्क्वायर को मैंने वैसे लिख दिया, इज इक्वल टू इसे फाइव को वैसे लिख दिया, ठीक हो गया। अब यहाँ पर देखें ये है हमारे पास यहाँ से यहाँ तक ये होल हमारे पास एक्स प्लस टू का स्क्वायर है प्लस वाई स्क्वायर को वैसे लिख दिया इज इक्वल टू फाइव मैंने वैसे लिख दिया। अब सिंप्लीफाई करेंगे इक्वेशन को, देखें कि दोनों तरफ मैं फाइव पर डिवाइड कर दूं तो x प्लस टू का whole square divide by five plus five y square था ना, तो फाइव पर डिवाइड करेंगे तो फाइव से फाइव कट जाएगा, वाई स्क्वायर डिवाइड बाई वन रह जाएगा। यहाँ पर हमारे पास फाइव था तो फाइव को फाइव पर डिवाइड किया तो वन रह जाएगा। अब क्योंकि यहाँ पर हमारे पास फाइव था तो मैं कहता हूँ यहाँ पर मेरे पास वन होना चाहिए, क्योंकि इलिप्स के केस में या हाइपरबोला के केस में यहाँ पर हमारे पास वन होता है, तो इसी वजह से मैंने फाइव पर डिवाइड किया इक्वेशन को। ठीक हो गया। अब यहाँ पर देखें अगर दरमियान में प्लस का साइन हो और यहाँ पर वन हो तो वो इक्वेशन ऑफ इलिप्स होती है। ठीक हो गया। अब इस इलिप्स की इक्वेशन में हमारे पास वाई तो सिंगल है ही है, लेकिन x प्लस टू को इक्वेशन ऑफ इलिप्स में स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए इस x प्लस टू को कैपिटल एक्स कंसीडर कर लें, इस स्मॉल वाई को कैपिटल वाई कंसीडर कर लें और अगेन इसको इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दें। अब देखें ये हमारे पास हाइपरबोला नहीं है और ना ही ये हमारे पास parabola है और ना ही ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ सर्कल है, ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ इलिप्स है। और इलिप्स के अकॉर्डिंग जो वर्टेक्स के पॉइंट्स होते हैं, जो फोकस के दो पॉइंट्स होते हैं, जो आ, सेंटर होता है वो निकालेंगे। ठीक हो गया। इसमें डायरेक्ट्रिक्स की वैल्यू नहीं होती, वो नहीं निकालेंगे। इसमें हमारे पास एसिम्प्टोट्स नहीं होता, वो नहीं निकालेंगे। रेडियस नहीं होता, वो नहीं निकालेंगे, क्योंकि क्वेश्चन की स्टेटमेंट में ये कहा गया है कि जो अप्रोप्रिएट हों, जो मुनासिब तौर पर हों, वही फाइंड करें। तो देखें x square divide by five plus y square divide by one is equal to one. अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है, इलिप्स के केस में मैंने आपको बताया था जिसके भी डिवीजन के नीचे वैल्यू ज़्यादा होगी एक्सिस उसी का यूज़ करेंगे। अब एक्स के नीचे वैल्यू ज़्यादा है फाइव, फाइव ज़्यादा है बनस्बत वन से, इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारे पास एक्स एक्सिस है क्योंकि एक्स के नीचे वैल्यू ज़्यादा है। ठीक हो गया। और जिसके भी डिवीजन के नीचे वैल्यू ज़्यादा होती है उसी को ए का स्क्वायर कहते हैं। तो a square is equal to five, a की वैल्यू फाइव हंड्रेड रूट। इसी तरह बी स्क्वायर रिमेनिंग वन है तो बी की वैल्यू वन निकलेगी। ये मैंने साथ में लिख दिया कि ये हमारे पास एक्स एक्सिस है। ठीक हो गया। इसका इसका केस ये होगा कि एक्स एक्सिस पर एलिप्स के जितने भी फार्मूलाज हैं सिर्फ वही लागू होंगे। देखें c is equal to a square minus b square की अंडर रूट होती है फार्मूलाज एलिप्स में। ये फार्मूलाज कहाँ से आए, ये कैसे पहचान करते हैं, हमने पहली वीडियो में इनको डिस्कस कर लिया था। अब क्वेश्चन को स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करते हैं। देखें वैल्यूज़ को पुट करेंगे तो सी सेंटर से फोकस तक का जो डिस्टेंस की वैल्यू है वो टू आएगी। फोकस के दो पॉइंट्स निकलते हैं इलिप्स के केस में और हाइपरबोला के केस में भी दो निकलते हैं। F into positive negative c zero, क्योंकि जाहिर सी बात है ये हमारे पास इलिप्स एक्स एक्सिस पर है तो ये हमारे पास वाई यहाँ पर जीरो होगा, तो capital X is equal to positive negative c, y is equal to zero. अब कैपिटल एक्स को लेट कर रखा था एक्स प्लस टू के, कैपिटल वाई को लेट कर रखा था स्मॉल वाई के। वैल्यूज़ को सिंप्लीफाई करेंगे तो फोकस के दो पॉइंट्स बनेंगे, एक माइनस फोर और जीरो और एक जीरो और जीरो। ठीक हो गया। देखें वर्टेक्स के ये दो पॉइंट्स हैं हमारे पास, v into positive negative a zero होता है क्योंकि ये हमारे पास एक्स एक्सिस है तो ये हमारे पास वाई यहाँ पर जीरो होगा। तो capital X equal to positive negative a, y is equal to zero. X को लेट कर रखा था एक्स प्लस टू के ए की वैल्यू पुट कर दें, सिंप्लीफाई करेंगे तो ये वर्टेक्स के पॉइंट्स बनेगा minus two positive negative five under root और जीरो।
इसी तरह जो सेंटर है C into zero zero capital X भी जीरो कैपिटल वाई भी जीरो, कैपिटल एक्स को लेट कर रखा था एक्स प्लस टू के, कैपिटल वाई को जस्ट वाई लेट किया था, तो सिंपलीफाई करेंगे तो सेंटर की वैल्यू माइनस टू और जीरो बनेगी। ठीक है, देखिए ये हमारे पास Question NO 62 है कि nine x square plus six y square plus thirty six y is equal to zero के। अब देखें मैंने यहाँ पर क्या किया है कि नाइन एक्स स्क्वायर को वैसे लिख दिया, सिक्स वाई स्क्वायर को वैसे लिख दिया, थर्टी सिक्स वाई को भी मैंने वैसे लिख दिया, मैंने फिफ्टी फोर को दोनों तरफ ऐड कर दिया। ठीक हो गया। ऐड करने के बाद देखें अब यहाँ पर मैंने सिक्स को कॉमन निकाल रखा है, सिक्स को कॉमन निकालेंगे तो बनेगा y square plus six y plus nine, यहाँ पर फिफ्टी फोर को वैसे लिख दिया। अब ये हमारे पास होल वाई प्लस थ्री का होल स्क्वायर बनेगा। ठीक हो गया। अब मैं क्या कहता हूँ कि मेरे पास यहाँ पर चाहे इलिप्स की इक्वेशन बन रही हो चाहे Hyperbola की बन रही हो, तो यहाँ पर मेरे पास वन होना चाहिए, वन नहीं है, ये फिफ्टी फोर है, तो होल इक्वेशन को फिफ्टी फोर पर डिवाइड करना पड़ेगा, तो मैं डिवाइड करता हूँ। चलो मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि nine x square divide by fifty four plus x d into y plus three का whole square divide by fifty four, ये इससे ये कैंसिल आउट होगा तो वन रह जाएगा, दरमियान में प्लस का साइन है। ठीक हो गया, और यहाँ पर वन है, इसका मतलब ये हुआ ये हमारे पास इलिप्स की इक्वेशन है। अगर इलिप्स की इक्वेशन है तो हम डिसाइड करेंगे कि ये इस इलिप्स का कौन सा एक्सिस है, वाई एक्सिस है या एक्स एक्सिस है, तो जिसके भी डिवीजन के नीचे वैल्यू ज़्यादा होती है एक्स उसी का यूज़ करते हैं। अब देखें एक्स के नीचे छः कम है बनस्बत नाइन से, इसका मतलब ये हुआ वाई के नीचे जो वैल्यू लिखी हुई है नाइन वो ज़्यादा है, इसका मतलब ये हुआ ये हमारे पास वाई एक्सिस यूज़ होगा। ठीक हो गया, इलिप्स ऑन वाई एक्सिस पर होगा, तो इसी वजह से मैंने लिख दिया इलिप्स ऑन वाई एक्सिस। ठीक हो गया। तो यहाँ पर यह बात बताई जा रही है कि जो हमारे पास ए स्क्वायर है अगर हम उसे सिक्स लेते हैं वो कम होता है बी स्क्वायर से, है ना, बी स्क्वायर से, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो वैल्यू निकली लिखी हुई है वो नाइन, इसे हम ए स्क्वायर कहेंगे फिर। ठीक हो गया, बिल्कुल सेम वही मेथड है प्रीवियस जैसे हमने क्वेश्चन को सोल्व किया है। तो इसे एक्स को स्मॉल एक्स को कैपिटल एक्स लेट कर दें, वाई प्लस थ्री को कैपिटल वाई लेट करके क्वेश्चन को पुट कर दें। अब देखें इसके नीचे वैल्यू बढ़ी है ना, तो जिसके भी डिवीजन के नीचे वैल्यू ज़्यादा बढ़ी हो उसे ए स्क्वायर कहेंगे। A square equal to nine, A की वैल्यू थ्री, इसी तरह बी की वैल्यू निकलेगी सिक्स अंडर रूट के। ठीक हो गया। अब देखें सेंटर से फोकस तक का जो डिस्टेंस है सी ए से के माइनस बी से के अंडर रूट होती है, वो हमारे पास सी का जो आंसर आता है वो थ्री अंडर रूट के इक्वल होता है। ये सी का आंसर निकालना ज़रूरी है क्योंकि फोकस के दो पॉइंट्स में सी की वैल्यू इंक्लूडेड है। अब देखें उस केस में हमारे पास अब ये हमारे पास कौन सा है, इलिप्स वाई एक्सिस पर, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर एक्स जीरो होगा, और अगर एक्स जीरो होगा तो y equal to positive negative c, x को लेट कर रखा था स्मॉल एक्स के, वाई को लेट कर रखा था वाई प्लस थ्री के, सी के वैल्यू आपने निकाली है थ्री अंडर रूट के। इस इसको जब इस तरह लिखेंगे तो minus three positive negative three under root. इसी तरह जो फोकस के पॉइंट्स दो बनते हैं वो भी देखें, दो पॉइंट्स निकलते हैं। ठीक हो गया, तो आप चाहें इसे दो हिस्सों में भी लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं होता। अब देखें वर्टेक्स के point zero positive negative a होता है उस वक्त जब इलिप्स हमारे पास वाई एक्स के ऊपर होती है, तो वाई की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव ए, इसे आप कैपिटल एक्स कंसीडर कर लें, कैपिटल एक्स को स्मॉल एक्स लिखें और इसकी वैल्यू जीरो के इक्वल आएगी। कैपिटल वाई को आपने लेट कर रखा था वाई प्लस थ्री से, ए की वैल्यू आपने निकाली थ्री अंडर रूट, सिंप्लीफाई करेंगे तो वर्टेक्स के ये दो पॉइंट्स बनेंगे। ठीक हो गया। इसी तरह सेंटर की वैल्यू को देखें, सेंटर की वैल्यू को फाइंड करने के लिए जीरो जीरो होता है सेंटर, एक्स की वैल्यू जीरो, वाई भी की वैल्यू भी जीरो। तो सेंटर की वैल्यू कहाँ से आ रही है, वर्टेक्स की वैल्यू, ये फार्मूलाज कहाँ से आ रहे हैं, इन फार्मूलाज को पहले ही अपने पहले वाली वीडियो में डिस्कस कर लिया था। तो आपको अगर वीडियो नहीं देखी तो इलिप्स वाली वो वीडियो देख लें। तो एक्स इक्वल टू जीरो होगा, कैपिटल वाई भी इक्वल टू जीरो होगा। तो देखें कैपिटल वाई इक्वल टू जीरो, तो वाई को लेट कर रखा था वाई प्लस थ्री, तो इसका मतलब ये हुआ सेंटर की वैल्यू जीरो और माइनस थ्री के इक्वल निकलती है। ठीक हो गया। इसी तरह Question NO 63 को Step by Step सॉल्व करते हैं। ये हमारे पास Question NO 63 है कि x square plus two y square minus two x minus four y is equal to minus one के। ठीक हो गया। तो मैंने एक्स स्क्वायर को वैसे लिख दिया, टू वाई स्क्वायर को वैसे लिख दिया, माइनस टू एक्स को वैसे लिख दिया, माइनस फोर वाई को वैसे लिख दिया। इस तरफ मैंने थ्री को ऐड कर दिया, इस तरफ भी मैंने थ्री को ऐड कर दिया। क्यों ऐड किया बताता हूँ, ताकि मेरे पास स्क्वायर बन जाए, किसी न किसी तरीके से इक्वेशन ऑफ इलिप्स बन जाए या Hyperbola बन जाए। ठीक हो गया। तो देखिए अब इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पर टू बन जाएगा। ठीक हो गया। तो पॉजिटिव थ्री था तो पॉजिटिव थ्री में से वन को अलग कर दिया, टू को अलग कर दिया, वन को इसका साथ लिख दिया तो एक्स माइनस वन का स्क्वायर बनेगा ये इक्वेशन, और ये हमारे पास बनेगा टू को कॉमन निकालेंगे तो y square minus two y plus one बनेगा और आगे वाई माइनस वन का स्क्वायर बनेगा। ठीक हो गया। अब इस यहाँ पर मैं कहता हूँ कि यहाँ पर पास मेरे पास वन रह जाए, क्योंकि इलिप्स के केस में या Hyperbola के केस में यहाँ पर हमारे पास वन होता है, तो वन पर डिवाइड इक्वेशन को टू पर डिवाइड करेंगे तो वन रह जाएगा, यहाँ पर ये टू खत्म हो जाएगा। ठीक हो गया। अब देखें जिसके भी डिवीजन के नीचे वैल्यू बड़ी हो उसी का एक्स यूज़ करते हैं। अब ये हमारे पास इलिप्स है क्योंकि यहाँ पर दरमियान में वन का प्लस का साइन है और यहाँ पर वन है, तो इसका मतलब ये हुआ जिसके डिवीजन के नीचे वैल्यू बड़ी हुई उसी का ऐसे यूज़ करेंगे। इसका मतलब ये हुआ ये हमारे पास इलिप्स है ऑन एक्स एक्सिस के ऊपर। ठीक हो गया। अब देखिए इस एक्स माइनस वन को हमने लेट कर लिया कैपिटल एक्स के और वाई माइनस वन को कैपिटल वाई के लेट करने के बाद इसमें इस इक्वेशन में वैल्यूज़ को पुट कर दिया। पुट करने के बाद देखें अब टू ज़्यादा है वन से, इसका मतलब एक्स एक्स यूज़ होगा, और अगर एक्स एक्स यूज़ होगा तो एक्स के नीचे जो वैल्यू उसे ए स्क्वायर कहते हैं, तो ए की वैल्यू टू अंडर रूट, इसी तरह जो बी की वैल्यू निकलेगी वो वन के इक्वल आएगी। ठीक हो गया। ए और बी की वैल्यू के थ्रू सेंटर से फोकस तक का जो डिस्टेंस होता है उसकी वैल्यू को फाइंड करते हैं। देखें फोकस का फार्मूला होता है हमारे पास F into positive negative C zero, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ये हमारे पास इलिप्स एक्स एक्सिस के ऊपर है तो यहाँ पर वाई जीरो होगा, तो capital X equal to positive negative C, Y is equal to zero, तो एक्स को लेट कर रखा था x minus one positive negative C, C की वैल्यू आपने निकाली है वन, वो पुट कर देंगे। वाई को आपने लेट कर रखा था वाई माइनस वन, वो वाई माइनस वन की वैल्यू पुट करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो फोकस के दो पॉइंट्स आपके पास निकलेंगे। इसी तरह वर्टेक्स के भी दो पॉइंट्स निकलते हैं हमारे पास, फोकस के दो पॉइंट्स निकलते हैं, एक टू वन और जीरो वन। ठीक हो गया। वर्टेक्स के पॉइंट्स को देखें, पॉजिटिव नेगेटिव ए जीरो होता है वर्टेक्स हमारे पास, जब हमारे पास इलिप्स हमारे पास एक्स एक्स के ऊपर हो तो एक्स की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव ए, वाई की वैल्यू जीरो, एक्स को लेट कर रखा था एक्स माइनस वन, वाई को भी वाई माइनस वन लेट कर रखा था। सिंप्लीफाई करेंगे तो ए की वैल्यू टू अंडर रूट की आएगी, सिंप्लीफाई करेंगे तो वर्टेक्स के point one positive negative two under root और वन आएगा। इस तरह जो सेंटर है वो भी देखें जीरो जीरो होता है, कैपिटल एक्स भी जीरो, कैपिटल वाई भी जीरो, कैपिटल एक्स की जगह बैक से टू लगाएंगे तो एक्स माइनस वन रखेंगे, वाई की जगह वाई माइनस वन रखेंगे तो सेंटर वन वन आएगा हमारे पास। ठीक हो गया। तो इसी तरह देखें ये हमारे पास Question NO 64 है, Step by step four x square plus y square plus eight x minus two y is equal to minus one के।
तो
ठीक हो गया। तो मैं क्या करता हूँ, इस तरह भी फोर को ऐड कर देता हूँ और इस तरह भी फोर को ऐड कर देता हूँ, और ये जो माइनस वन है इसे मैं इस तरफ लिख देता हूँ। ठीक हो गया। तो देखें वन को इस तरफ लिखा तो पॉजिटिव वन बना, क्योंकि पहले यहाँ पर नेगेटिव वन था, तो फोर को ऐड भी कर दिया यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। ठीक है, क्योंकि इसे कैंसिल आउट मैं कर सकता हूँ ईजिली, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
अब देखें फोर एक्स से क्या है वैसे लिख दिया, एट एक्स को वैसे लिख दिया, अब इस वाले फोर को मैंने पहले लिख दिया, अब वाई से क्या है माइनस टू वाई और प्लस वन को बाद में लिख दिया प्लस वन। अब ये भी हमारे पास एक्स, इसमें से अगर मैं फोर को कॉमन निकालूँ तो एक्स के पर टू एक्स प्लस वन रह जाएगा और इसे मैंने वैसे लिख दिया, फोर को भी वैसे लिख दिया। अब ये हमारे पास एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर बनेगा और ये हमारे पास वाई माइनस वन का होल स्क्वायर बनेगा, क्योंकि जब आपके स्क्वायर ओपन करेंगे स्क्वायर तो ये अगेन आपके पास ये इक्वेशन आएंगी। ठीक हो गया। अब देखें मैं कहता हूँ या Hyperbola के केस में या ellipse के केस में यहाँ पर हमारे पास जस्ट वन होना चाहिए, तो वन बनाने के लिए इस ellipse के केस में इस इक्वेशन को फोर पर डिवाइड करना पड़ेगा, तो फोर पर जैसे डिवाइड करेंगे तो ये इक्वेशन बनेगी। अब ये हमारे पास यहाँ पर दरमियान में प्लस का साइन है और यहाँ पर वन है, इसका मतलब इक्वेशन ऑफ ellipse है। किसके डिवीजन के नीचे वैल्यू बड़ी है, डेफिनेटली वाई के नीचे हमारे पास वैल्यू बड़ी है, फोर ज़्यादा है बनिस्बत वन से, इसका मतलब ये हमारे पास वाई एक्सिस यूज़ होगा, ellipse ऑन वाई एक्सिस। ठीक हो गया। अब देखें x is equal to capital X को लेट कर लेंगे, x plus one capital Y को लेट कर रखेंगे, y minus one, तो इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो ये बनेगा कि x square divide by one plus y square divide by four is equal to one के। अब ये हमारे पास ellipse है वाई एक्सिस के ऊपर, क्योंकि वाई के नीचे वैल्यू बड़ी है बनिस्बत इससे, तो ए स्क्वायर की वैल्यू फोर, ए की वैल्यू टू निकलती है, इसी वजह से बी स्क्वायर की वैल्यू वन, तो बी की वैल्यू वन निकलती है। सेंटर से फोकस तक का डिस्टेंस, इसमें वैल्यूज़ को पुट करेंगे थ्री अंडर रूट के इक्वल आएगा। इसी वजह से फोकस के दो पॉइंट्स का फार्मूला होता है, जब हमारे पास ellipse वाई एक्सिस के ऊपर हो तो जीरो पॉजिटिव नेगेटिव सी। अब क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ellipse वाई एक्सिस के ऊपर है तो एक्स यहाँ पर जीरो होगा, तो वाई इक्वल है कैपिटल, तो कैपिटल वाई इक्वल है पॉजिटिव नेगेटिव सी और कैपिटल एक्स इक्वल है जीरो के। Capital X equal to zero, capital Y equal to positive negative C. Y को लेट कर रखा था वाई माइनस वन, एक्स को लेट कर रखा था एक्स प्लस वन। सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आंसर आएगा हमारे पास फोकस का। ठीक हो गया। वर्टेक्स का पॉइंट्स देखें, जीरो पॉजिटिव नेगेटिव ए होता है तो एक्स की वैल्यू जीरो, यहाँ पर कैपिटल वाई की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव ए होती है तो एक्स को लेट कर रखा था एक्स प्लस वन के, वाई को लेट कर लिया था वाई माइनस वन के, तो एक्स की वैल्यू नेगेटिव वन निकलती है, वाई की वैल्यू थ्री और माइनस वन निकलती है। ठीक हो गया। तो वर्टेक्स के ये दो पॉइंट्स निकलते हैं, एक माइनस वन थ्री और एक माइनस वन और माइनस वन। ठीक हो गया। इसी तरह जो सेंटर के पॉइंट्स हैं वो भी देखें, सेंटर के जो पॉइंट्स हैं वो हमारे पास x is equal to zero, y भी इक्वल टू जीरो होगा यहाँ से, तो x को लेट कर रखा था x प्लस वन, क्योंकि बैक सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं, तो क्योंकि हमारे पास जो इक्वेशन थी उसमें बस स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई में वेरिएबल थे। अब हमने खुद से उसे स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई को उठाकर कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई में कन्वर्ट कर रखा था, तो इसी वजह से बैक सब्स्टिट्यूट अब करनी ही करनी है, तो वाई की जगह वाई माइनस वन, एक्स की जगह एक्स प्लस वन रखेंगे तो सेंटर के ये पॉइंट्स बनेगा माइनस वन और वन। ठीक हो गया। इसी तरह आप देखें ये हमारे पास Question NO 65, तो x से क्या है माइनस वाई से क्या है minus two x plus four y is equal to four के। ठीक हो गया। अब देखें मैंने क्या करना है कि ये जो फोर है इसे मैंने कुछ नहीं किया, वैसे लिख दिया, इस तरह भी वन को ऐड कर दिया, इस तरह भी मैंने वन को ऐड कर दिया। वन को मैंने इस वजह से ऐड किया है ताकि मेरे पास स्क्वायर बन जाए किसी न किसी तरीके से। देखें x minus two, x के माइनस टू एक्स वैसे लिख दिया, प्लस वन को यहाँ मैंने यहाँ पर लिख दिया, और minus y square plus four y minus four को मैंने वैसे लिख दिया। और अब देखिए इस वाले माइनस ये पॉजिटिव फोर था, इस तरफ लिखेंगे तो माइनस फोर आएगा, और वन को वैसे लिख दिया। ठीक हो गया। तो देखिए ये हमारे पास बनेगा x माइनस वन का होल स्क्वायर, और यहाँ से हम माइनस को कॉमन निकालेंगे तो बनेगा y square minus four y plus four, ये पॉजिटिव वन को वैसे लिख दिया। ये एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर एज इट आएगा, और ये बनेगा x minus y minus two का whole square is equal to one.
तो अगर आप गौर से देखते हैं इनके डिवीजन के नीचे कुछ नहीं तो वन होगा। अब यहाँ पर माइनस का साइन है, पहले वाले क्वेश्चन में यहाँ पर प्लस का साइन होता था, अब अगर माइनस है तो ये हमारे पास डेफिनेटली Hyperbola है, माइनस है और यहाँ पर हमारे पास प्लस का साइन है, ठीक हो गया। अब Hyperbola है एक्स एक्सिस के ऊपर है या वाई एक्सिस के ऊपर है, तो मैंने आपको बताया Hyperbola की वीडियो में पहले भी मैंने आपको बताया था कि जो भी Hyperbola के केस में जस्ट सिर्फ Hyperbola की मैं बात कर रहा हूँ, ellipse की मैं बात नहीं कर रहा, क्योंकि ये हमारे पास Hyperbola की इक्वेशन जनरेट हो गई है। अब Hyperbola के केस में जो हमारे पास वेरिएबल पहले होगा एक्स भी उसी का यूज़ होगा। अब एक्स पहले है तो इसका मतलब है Hyperbola ऑन एक्स एक्सिस। अगर एक्स यहाँ ना होता, यहाँ हमारे पास ये फैक्टर पहले आ जाता वाई, तो हमारे पास Hyperbola ऑन वाई एक्सिस होता, ठीक हो गया। तो याद रखने की ज़रूरत है। इसके नीचे जो वैल्यू होगी उसे डेफिनेटली ए स्क्वायर कहेंगे। अब देखें इसे सबसे पहले आपने कैपिटल एक्स को कैपिटल वाई में कन्वर्ट रखना है, क्योंकि हमें आगे इक्वेशन को सिंप्लीफाई करने के लिए वर्टेक्स और फोकस के दो पॉइंट्स एसिम्प्टोट सेंटर की वैल्यू को निकालने के लिए ईजी पड़ जाता है। तो देखें कैपिटल एक्स को एक्स माइनस वन यहाँ पर रखेंगे और वाई को वाई माइनस टू यहाँ पर रखेंगे तो ये इक्वेशन बनेगी। इसे इक्वेशन नंबर वन में पुट करने के बाद देखें ellipse एक्स एक्स के ऊपर है तो ऐसे क्या, सॉरी Hyperbola, ये हमारे पास Hyperbola एक्स एक्स के ऊपर है तो ऐसे क्या की वैल्यू हमारे पास वन आएगी, ए की वैल्यू वन और बी की वैल्यू भी वन। तो सी की वैल्यू देखें सेंटर से फोकस तक का डिस्टेंस, वहाँ पर ellipse के केस में यहाँ पर माइनस था, लेकिन Hyperbola के केस में यहाँ पर प्लस होगा। सेंटर से फोकस तक का डिस्टेंस की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक हो गया। वैल्यू पुट करेंगे तो सेंटर की सी की वैल्यू आएगी टू हंड्रेड रूट के, ठीक हो गया। अब इसी तरह से Step by Step आगे सॉल्व करते हैं। फोकस से हमारे पास फार्मूला होता है पॉजिटिव नेगेटिव सी और जीरो, ठीक हो गया। एक्स की वैल्यू यहाँ से पॉजिटिव नेगेटिव सी है, वाई की वैल्यू जीरो है, तो सिंप्लीफाई करेंगे तो एक्स को रखेंगे एक्स माइनस वन, वाई को बैक सब्स्टिट्यूट रखने के लिए वाई माइनस सिंप्लीफाई करेंगे तो ये इक्वेशन आएगी। इस तरह वर्टेक्स के पॉइंट्स देखें पॉजिटिव नेगेटिव ए जीरो होता है तो ए की वैल्यू को कैपिटल एक्स कंसीडर करेंगे और वाई को जीरो कंसीडर करेंगे, इसकी जगह बैक सब्स्टिट्यूट रखेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास ये आंसर आएगा, ठीक हो गया वर्टेक्स का। तो आप वीडियो को स्टॉप करके Step by Step देख सकते हैं, कोई इशू नहीं। तो सेंटर देखें जीरो जीरो होता है, कैपिटल एक्स भी जीरो कैपिटल वाई भी जीरो, तो एक्स को लेट कर लें एक्स माइनस वन, वाई को लेट कर लें वाई माइनस टू, सिंप्लीफाई करेंगे तो सेंटर की वैल्यू वन टू आएगी। इसी तरह अब एसिम्प्टोट्स Hyperbola में जो एक्स्ट्रा चीज़ होती है वो एसिम्प्टोट्स है, उसे फाइंड करते हैं। देखें Hyperbola के केस में जो एक्स्ट्रा चीज़ होती है वो एसिम्प्टोट्स होती है, उसको देखें y equal to positive negative b upon a x के इक्वल होता है उस वक्त जब हमारे पास Hyperbola एक्स एक्स के ऊपर हो, ठीक हो गया। तो बी और ए की वैल्यू आपने फाइंड किया वो पुट करेंगे, कैपिटल एक्स को एक्स माइनस वन रखेंगे, वाई को वाई माइनस टू रखेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो ये इक्वेशन आएगी आपके पास, ठीक हो गया। मजीद सिंप्लीफाई करेंगे तो वाई माइनस टू को इस तरह लिखेंगे तो हमारे पास ये पॉजिटिव टू हो जाएगा यहाँ पर आकर, ठीक हो गया। तो याद रखें जब भी हमारे पास इक्वेशन निकली थी उसमें हमारे पास स्मॉल वेरिएबल स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई में थे, हमने खुद से उसे कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई में कन्वर्ट कर रखा था। इसी वजह से जो एसिम्प्टोट्स को स्टार्टिंग में लिखेंगे वो कैपिटल वाई और कैपिटल एक्स में लिखेंगे। अब जब इसकी बैक सब्स्टिट्यूट रखेंगे तो कैपिटल वाई की जगह वाई माइनस टू बैक सब्स्टिट्यूट रखेंगे और एक्स की जगह एक्स माइनस वन रखेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो ये इक्वेशन आ जाएगी, ठीक हो गया। क्योंकि हमारे पास जो इक्वेशन थी वो स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई में थी, हम चाहते हैं कि हमारे पास आंसर भी इसी में हो।